Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बीपीएससी शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन ले रहा है, दूसरे चरण की ये भर्ती है। यदि आप सिक्स टू एट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो ऐसे में आपको सी टेट या बी टेट का पेपर टू पास होना ज़रूरी होगा। ऐसे में हज़ारों छात्र परेशान हैं कि हम सी टेट के सर्टिफिकेट नंबर में क्या लिखें, कौन सा नंबर यहाँ पर लिखना होगा। तो यही जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी, बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा, लास्ट तक बने रहिएगा। यदि दोस्तों आपने सी टेट की परीक्षा दी है और आप पास हैं तो आपके पास सी टेट का मार्कशीट जरूर होगा, सी टेट का मार्कशीट आपके पास होगा। देखिए दोस्तों, जो आपका सीबीएसई है, सीबीएसई कराता है सी टेट का पेपर, ठीक है। और यदि आप सी टेट पेपर को पास कर लेते हैं तो सीबीएसई आपको दो डॉक्यूमेंट इशू करता है आपके डिजी लॉकर में। एक आपका मार्कशीट होता है और दूसरा आपका सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। ये दोनों अलग अलग होते हैं, आप जाकर अपने डिजी लॉकर में चेक कर सकते हैं, ठीक है। मार्क स्टेटमेंट जहां पर लिखा होगा वो आपका मार्कशीट है और जहां पर सीधे सीधे सर्टिफिकेट लिखा होगा वो आपका सर्टिफिकेट है। एक बात आप यहां पर समझिएगा, यदि आप सीबीएसई द्वारा निर्धारित किए गए पासिंग मार्क्स को पाते हैं अपनी कैटेगरी में तो ही आपका सर्टिफिकेट इशू होगा, नहीं तो बस आपको मार्कशीट ही सीबीएसई देगा। कहने का मतलब ये है कि सीबीएसई ने बताया है कि सीटेट के लिए नब्बे नंबर चाहिए यदि आप सामान्य वर्ग के छात्र हैं, चाहे आप पुरुष हो या महिला हो, ठीक है। कैटेगरी से सीबीएसई अपना डिसाइड करता है पासिंग नंबर, जेंडर से नहीं करता। तो यदि आप सामान्य वर्ग के हैं, पुरुष हो या महिला हो, नब्बे नंबर आपको लाना होगा। ऐसे में आपका मार्कशीट के साथ सर्टिफिकेट भी सीबीएसई इशू कर देगा आपके डिजी लॉकर में। लेकिन बिहार में जो शिक्षक भर्ती है, यहाँ पर सामान्य वर्ग के पुरुष को नब्बे नंबर तो चाहिए, लेकिन सामान्य वर्ग की महिला को बयासी नंबर पर ही अलाउ किया गया है। बात आपने समझा। तो कोई बिहार की सामान्य वर्ग की महिला है, उसका बयासी नंबर है, तिरासी है, चौरासी है या पचासी है, सीबीएसई तो उसको फेल मानेगा, उनका सर्टिफिकेट सीबीएसई इशू नहीं करेगा, उनके पास सिर्फ मार्कशीट ही होगा। तो ऐसी महिला के पास जब सर्टिफिकेट है ही नहीं तो वो सर्टिफिकेट नंबर कैसे भर सकती हैं? कोई सवाल ही नहीं है कि आप सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर कुछ लिख पाएँ। सर्टिफिकेट है ही नहीं तो आप भरेंगे कैसे? बिहार में एस सी, एस टी और पी एच को तो सिर्फ पचहत्तर नंबर पर बिहार सरकार ने अलाउ किया हुआ है। तो शिक्षा विभाग ने कुछ स्पेशल छूट दे रखा है बिहार में छात्रों को। अब पचहत्तर नंबर पर तो सीबीएसई सर्टिफिकेट देगा ही नहीं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हों। तो सबके पास पहली बात सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, तो सब लोग सर्टिफिकेट नंबर नहीं भर सकते। लेकिन इससे भी बड़ा समस्या ये है कि जिनके पास सर्टिफिकेट है उस सर्टिफिकेट में कोई भी सर्टिफिकेट नंबर लिखा ही नहीं है, रोल नंबर है और बाकी आपके डिटेल्स वगैरह हैं, कोई भी सर्टिफिकेट नंबर नहीं है सी टेट के सर्टिफिकेट में। हालांकि जो आपका सी टेट का मार्कशीट है उसमें एक सीरियल नंबर है, एक रोल नंबर है, तो आपको यहाँ पर सीरियल नंबर नहीं भरना है क्योंकि आपको मार्कशीट की डिटेल नहीं भरनी है, सर्टिफिकेट का डिटेल भरना है।
तो आप यहाँ पर रोल नंबर मत भरिएगा, आप अपने मार्कशीट का सीरियल नंबर मत भरिएगा। लेकिन यदि आपके पास सर्टिफिकेट है भी तो भी तो समस्या आ रही है, सर्टिफिकेट नंबर उस पर है नहीं, तो ऐसे में दोस्तों आपको सिंपल यहाँ पर करना ये है, आपको यहाँ पर एन और ए लिख देना है, not available या not applicable जो आप कहें। पिछली बार भी जब प्राइमरी की शिक्षक भर्ती आई थी पहले चरण में, तो सीटेट पेपर वन का डिटेल भरने में भी सेम यही प्रॉब्लम आ रहा था। तो उस समय बीपीएससी के चेयरमैन साहब ने बिल्कुल साफ साफ बताया था, ट्वीट करके उन्होंने कहा भी था कि आप लोग सीटेट के सर्टिफिकेट में एनए लिखकर फॉर्म अपना भर दीजिए। चूँकि यहाँ पर स्टार लगा हुआ है, ये डेटा भरना कंपलसरी है, यदि आप इसको छोड़ देंगे तो फॉर्म आपका सबमिट नहीं होगा। तो बिल्कुल सिंपल सा काम आपको करना है, ज़्यादा कुछ सोचने की आवश्यकता ही नहीं है। एनए लिख दीजिए और इशू डेट तो आपका सर्टिफिकेट पर है ही, वो इशू डेट सेलेक्ट करिए और पीडीएफ अपना सर्टिफिकेट का यहाँ अपलोड कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा, कहीं से कोई समस्या नहीं आएगी, ना ही फॉर्म भरने में, ना ही डीवी में, बाद में ना ही कहीं पर वेरिफिकेशन में। ठीक है, बाकी पूरा फॉर्म कैसे भरना है मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, स्टेप बाय स्टेप पूरा फॉर्म भर के दिखाया भी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार क्लिक करके देख लीजिए, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.